हेलो गाइस विल्काम बैक टू टेल्वूड अबडेट इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं सब टीवी के सीरियल तारक महता का उल्टा जश्मा के बारे में तो लास्ट वीक शो की टीयारपी जो है वो हमें उसमें इंक्रीज देखने को मिला था और सीरियल की टीयारपी फिर से 2.1 पहुंच गई थी उससे पहले जब 2.1 आई थी वो थी दया के रिटर्न वाले ट्रैक पे जहांपर दया एक्चुल में आई नही थी और के बाद यानि की लास्ट वाले वीक के यानि की रीसेंट वीक की टीयारपी देखें तो शो की टीयारपी फिर से डाउन आ गई है 2.1 से कम होकर सीरियल की टीयारपी 1.9 पे वापस से आकर अटक गई है तार्ग में था कुट चश्मा की टीयारपी most of the times 1.9 ही देखने को मिलती है हमें पास् लेकर आ रहे हैं जिसमें लोगों को यह देखने की excitement हो कि नया actor नही एक्टरस कौन है या फिर किसी की वापसी हो रही है और फिर लेकर आ रहे है और उसके बाद जब नॉर्मल हो जाता है सब तो टीयारपी फिर से 2.1 से कम होकर 1.9 पे आ जाती है आपको या लगता है इस सा 2024 में अगर इद्या को वापस ले आते हैं तो इनके DRP हमेशा के लिए 2 प्लस रहा पाएगी यहां फिर ऐसे ही गिरता रहेगा बार बार 1.9 पे पहले एक टाइम हुआ करता था कि तारक में था हमेशा ही हमारे इंडिया के टॉप 5 टॉप 6 के लिस्ट में हुआ करता था लेकिन अब टॉप 10 में होता है जरूरी नहीं हर बार टॉप 5 में हो कभी कभी होता है कि 2 प्लस के DRP लेकर आए और इस अफते लेकर नहीं आपाया है कमेंट सेक्शन बताई आपको क्या लगता है कौन से महीने में दयागी वापसी होगी एक्ट्रस आया है फिर पुरानी आए क्या लगता है मेकर कितनी देर तक लेकर आएंगे अभी के लिए इस पर कुछ भी अपडेट नहीं है वैसे और जैसी कोई अपडेट होगा डेफिनेली बताऊंगा सारी अपकमिंग टीर पी अपडेट्स वगएरा सब जानने के लिए सब पानी के लिए हमें सब्सक्राइब करके बैल नोटिफिकेशन आउन कर लीजिए फिलाल के वडियो में इतना है मिलते नेक्स्ट वीडियो में बिलते हो गुद्बाइ